इस चैनल में पुना आपका फिर से स्वागत है आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि वीपति और परिसानियों से बचने के लिए ऐसे हो बाद जिनको करने से विल्कुल ये परिसानिया छो मंतर हो जाएं तो आएए चलते हैं इस कड़ी में आगे जानने के लिए कि यसी घर में कौन-कौन सी चीजें होती है जिसके कारण हमारे घर में हमारे उपर परिसानिया की परिसानिया आने लगती है तो शेयन कल्ष में पति-पत्नी का जो बेट वेट रहता है वो बहुत महत्कून इसमें रहता है घर के अंदर पति-पत्नी के लिए कि वो जो बेट जो होता है वो दो हिसों में नहीं को चाहिए वो सिंग की लेक हो मा चाहिए इनी कि गद्धा उसका दो पार्ट होना थी, एंपार्ट में होना चाहिए और घर में जो जिससे ख़राब घड़ियां रहती हैं पड़ी रहती हैं रेडियो है, टीवी है ये सब खराब एस्तिति में कत्ते ही नहीं लेने चाहिए या तो इनको हटा दें या तो इनको बनवादें इसके लावा घर में जो कभी भी कैक्टर्स के या गोंसाई के पौधे नहीं लगाने चलिए उसकी जिस्से जादा घर के अंदर बहुत जादा निगेटिव एनर्जी क्रियेट होती है कई घरों में बुक सेल्फ में जो किताबें कापियां जो पड़ी रहती हैं उडाने पेपर हैं पेन ऐसे हैं जो चलते नहीं है या ऐसे स्टेशन डी जो भी इस्तमाल में ही नहीं है वो भी घरों में पड़ी रहती है जो कि बिलकुल अच्छी नहीं है और उससे जाद इतनी जाड़ा negative energy create होती है कि घर के अंदर लोगों को बहुत सारी परसानियों का सामना करना पड़ता है। इसी तरीके से हम देखते हैं कि घर में सुखे फूल, मुर्जाय फूल, पेल पौधे रहते हैं। जो कि एक बहुत असुब माना जाता है वास्तू के अंदर, तो घर में अगर सुखे फूल, पत्ते, पेल पौधे हो, मुर्जाय हो, पत्निया गिरी होई हो, तो उनको साफ कर देना चाहिए। और घर में जो सीनिया होती हैं, अगर वो कहीं पे कुटी होई है, तो यह भी बहुत असुब वास्तू दोस्त में माना जाता है, उनको भी तुलंत बनवा के अमरमत करा लेना चाहिए। इसके अलावा, घर में खिलकी दर्वाजे जब बंद करते हैं, तो उसमें से आवाजे बहुत आती हैं ऐसी जबहुते, जहां पर घर में दिक्कत परसानी रहती है, वहां पर खिलकी दर्वाजे बंद करते हैं तो उसमें आवाज बहुत आती है, तो उस आवाज को भी हमें किसी तरीके से बंद करना है उसमें तेलवेग डालके जिससे कि यह आवाज बंद हो जाए उसकी उससे एनर्जी जो है निगेटिव एनर्जी घर के अंदर क्लियेट होती है और चारों और उसका मुवमेंट रहता है इसके अलावा घर के अंदर जितनी अनावसिक चीजें हैं जो हम घर में रखते हैं जिनका प्रयोग या उपयोग नहीं कर रहे हैं उसको भी घर से हर हाल में हटा देना चाहिए इसके अलावा बेडरूम में जहां प अगर मजबूरी हो कि हम उसको नहीं चैंज कर सकते हैं तो उसमें हमें फाल सीलिंग लगवा लेना चाहिए इसे तरीके से हम बेडरूम में देखते हैं सैंकेश में जो अल्मारियों में या दिवार पे आज कल सीसा भी लगाते हैं लोग सीसे का सेटप ऐसा हो कि जिसमें ब देखा जाए तो उसमें बेड की इमेज बिस्तर की इमेज नहीं आने चाहिए अगर यह इमेज आ रही है तो यह बहुत बड़ा एक वास्तुदोस है जिसके वैसे परसानी विपत्ती बहुत आती है तो ऐसे में उसका एडियस्मेंट ऐसे करें कि मिरर के अंदर बेड या बिस परसानिया है यह बिल्कुल छूम अंतर है तो इतना करके आप इसका लाव उठाए अगर आपको कुछ कमेंट देना हो तो कमेंट बाक्स में आप कमेंट डाल सकते हैं अच्छा लगाओ वीडियो तो इसको सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए जिसे अधिक से अधिक लो इसका लाव उठापाएं इसी के साथ में आप स्वस्थ रहिए एल्दी रहिए और बिल्कुल प्रसंत्ता पुरोग अपना जीवन आपन करिए धन्यावाद